नमस्ते मित्रों, सभी को जय श्री राम। आज हम जानेंगे लव जिहाद के बारे में, जो कि चार बड़े बड़े राज्यों में भी यह काम धड़ल्ले से चल रहा है। तो पहला है रूह कांपने वाली लव जिहाद की घटना, चार राज्य चार हिंदू युवती, पीड़ा एक जैसी। लव जिहाद का खतरा केवल केरल तक ही सीमित नहीं है, हर जगह हिंदू लड़की लव जिहाद का शिकार हो रही है। हरियाणा में किसी से बंदूक के बल पर निकाह किया जा रहा है तो बिहार में मोहम्मद तालिक। उत्तर प्रदेश की लड़कियां दुबई में धर्मांतरण करवाते हैं और फिर छोड़ देते हैं। मध्य प्रदेश के ग्वालियर का अमन शाह हिंदू पहचान रखकर लड़की फंसाता है तो यूपी के आगरा की लड़की को उसकी मुस्लिम सहेली इस ट्रैप में धकेल देती है। ग्वालियर, हिंदू बनकर प्यार फिर इस्लाम कबूलने का दबाव। ग्वालियर की अमन शाह ने अमन वाल्मीकि नाम रखकर हिंदू लड़की से दोस्ती की, फिर शादी का झांसा देकर उसके साथ संबंध बनाए। इसके बाद धर्मांतरण का दबाव बनाने लगा। लड़की ने दूर बनाने की कोशिश की, पर अमन शाह ने पीछे नहीं छोड़ा। आरोप है कि उसने लड़की के साथ मारपीट की। एक मुस्लिम सहेली के जरिए उनका ब्रेन वॉश करवाने की कोशिश की। बात नहीं बनी तो उसे अश्लील वीडियो वायरल करने की धमकी दी। पीड़िता ने कंपू थाना में शिकायत दर्ज कराई है। अमन को गिरफ्तार कर लिया गया है। आगरा, अरमान ने दोस्तों से रेप करवाया। आगरा की एक हिंदू युवती की दोस्ती फिरोजाबाद के अरमान से उसकी मुस्लिम सहेली ने करवाई। युवती की मां को जब इसका पता चला तो बेटी को समझाने की कोशिश की। मां ने फटकार से नाराज युवती घर छोड़कर चली गई। अरमान ने युवती के साथ शादी कर ली और हिंदू बनकर किराए के मकान में रहने लगा। कुछ दिन बाद अरमान के दोस्तों भी उससे दुष्कर्म करने लगे। विरोध करने पर युवती के साथ मारपीट की जाती। बुधवार 10 मई 2023 को पुलिस ने मामले की शिकायत पुलिस से की।
उत्तर प्रदेश की लड़की बिहार की बिहार का लड़का दुबई में धर्मांतरण। बिहार के मोतिहारी के तुरकौलिया थाना क्षेत्र के सेमरा बेलवतिया के मोहम्मद तालिक ने नोएडा में पढ़ाई के दौरान एक युवती को प्रेम जाल में फंसाया। युवती यूपी के बुलंदशहर की रहने वाली है। दोनों के बीच दोस्ती हुई। तालिका साल दो हज़ार अठारह में दुबई चला गया। साल दो हज़ार उन्नीस में युवती भी दुबई पहुँच गई। धर्मांतरण के बाद उस युवती से निकाह कर लिया। युवती उसके बाद इलाज के सिलसिले में नोएडा लौटी। साल दो हज़ार बाईस में वह दुबई पहुँची तो तालिका गायब था। संपर्क करने की कोशिश पर युवती की जान के मारने से धमकी दी। मामला तब खुला जब तालिका की तलाश में लड़की उसके मोतिहारी के घर पहुँच गई। तालिका के परिजनों को हिरासत में लेकर बिहार पुलिस मामले की जांच कर रही है। फिर आया रेवड़ी, प्रेम प्रेम बनाकर फंसाया, बंदूक के बल पर निकाह। हरियाणा के रेवड़ी के मौसम खान ने प्रेम बनाकर धारूहेड़ा की लड़की से दोस्ती की। अठारह नवंबर दो हज़ार बीस को उसने लड़की को भगाया और हरिद्वार पहुँच गया। यहां उसने लड़की के साथ दुष्कर्म किया। बीस नवंबर को ताहिर खान समेत कई लोगों ने लड़कियों का अपहरण कर लिया और उसे नूंह के उटोन गांव ले गए। वहां युवती का जबरन धर्म बदला गया और प्रेमी बने मौसम खान के साथ बंदूक के बल पर निकाह कराया गया। पीड़िता को घर में बंधक बनाकर रखा गया। इस दौरान मौसम खां के छोटे भाई ने भी उसके साथ कई बार दुष्कर्म भी किया। करीब तीन साल तक प्रताड़ित होने के बाद मौका देखकर पीड़िता भागने में कामयाब हुई। मौसम खां और उसके परिजनों के खिलाफ केस दर्ज कर लिया गया है। लव जिहाद द्वारा हिंदू युवतियों को छल करके प्रेम जाल में फंसाने की अनेक घटनाएं सामने आई हैं। बाद में वही लड़कियां बहुत पश्चाताप करती हैं, क्योंकि वह उनकी जिंदगी नर्क जैसी हो जाती है। धर्म परिवर्तन करने का दबाव बनाया जाता है। उसकी अनेक पत्नियां होती हैं, गौ मांस खिलाया जाता है, दर्जन बच्चे पैदा करते हैं, पिटाई करते हैं, तलाक भी दिया जाता है।
यहाँ तक कि लव जिहाद में फंसाकर उनको आतंकवादियों के पास भेजने की भी अनेक घटनाएँ सामने आई हैं। जैसे कि केरल, केरला स्टोरी में दिखाया कि केरल की जो लड़कियाँ कॉलेज में पढ़ने जाती है, उसमें से खूबसूरत लड़कियों को फंसाया जाता है। फिर उनको फंसाने के बाद सीरिया भेज दिया जाता है, वो भी दूसरे लड़कों के साथ। तो ऐसा करके फिर उनको वहाँ छोड़ देते हैं आतंकवादियों के पास, जिससे कि वे उनके साथ दुष्कर्म करके अनेक बच्चाएँ, बच्चे पैदा करते हैं और उन बच्चों को भी आतंकवाद बनाया जाता है। तो इस प्रकार की अनेक घटनाएँ चल रही है और मध्य प्रदेश में भी दस केस था ऐसा, जिसमें कि दस आतंकवादी पकड़ में आए हैं। तो जगह जगह लव जिहाद चल रहा है, इसलिए सभी लड़कियाँ समझदारी से काम लें, अपने धर्म शास्त्र का अध्ययन करें और माँ बाप के आज्ञा के अनुसार चलें, अधिक रात तक ना घूमें, अपने पढ़ाई पर कंसंट्रेट करें। अपने पढ़ाई में अगर कंसंट्रेट करेंगे तो वे आगे बढ़ेंगे। प्यार मोहब्बत से दूर रहें और समय आने पर शादी करें, वो भी माँ बाप के कहे अनुसार उसी लड़के से शादी करें जो माँ बाप कहे। जय श्री राम।